हेलो फ्रेंड, दसवीं बारहवीं की परीक्षा शुरू होने में कुछ ही दिन रह गए। ऐसे में Cbse board की तरफ से एक क्लास टेंथ और ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए उनके बोर्ड एग्जाम से जुड़ी एक रिपोर्ट जारी की गई है। ये निर्देश आपके लिए बेहद ज़रूरी है क्योंकि इस निर्देश को आपको अगर आप जान लेते हैं तो आप 2020 में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। इस रिपोर्ट में ये कहा जा रहा है कि जो स्टूडेंट्स शॉर्टकट लगाकर उत्तर लेते हैं वो चालीस परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो शॉर्टकट से उत्तर लिखते हैं और जिनके वजह से होता ये है कि उन्हें पूरे क्वेश्चंस के मार्क्स पूरे नहीं मिल पाते, यानी कि फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस उन्हें पूरे तो आते हैं, पूरे करते भी हैं, बट उन्हें फाइव में से थ्री मार्क्स ही मिल पाते हैं, फोर मार्क्स ही मिल पाते हैं, फाइव नहीं मिल पाते। तो ये रिपोर्ट आपके लिए बेहद जरूरी है। तो चलिए इस रिपोर्ट को पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा क्या रिपोर्ट में कहा जा रहा है, कौन सी गलती आपको आने वाले बोर्ड एग्जाम्स में नहीं करनी है। तो चलिए हम नीचे रिपोर्ट में देखते हैं और क्या क्या बातें कही हुई है। एग्जाम्स में शॉर्टकट यूज नहीं करना है। आप जब भी उत्तर लिखे तो शॉर्टकट नहीं बल्कि पूरे शब्दों में लिखे, क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स की जो कॉपी चेक होती है एग्जामिनर्स को हर एक स्टेप बाय मार्किंग स्कीम के नंबर देने होते हैं। यानी कि अगर तीन मार्क्स का क्वेश्चन है तो अगर आप तीन पॉइंट में आंसर देते हैं तो आपको एक मार्क्स, दो मार्क्स, तीन मार्क्स, इस तरीके से बोर्ड एग्जाम्स में आंसर देना होता है। तो उसी तरीके से मैथ में स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि कोई क्वेश्चंस के आंसर आते हैं तो फॉर्मूले को फर्स्ट नहीं लिख के वो डायरेक्ट क्वेश्चंस के फॉर्मूले पुट करके कुछ स्टेप्स को भी वो बीच में छोड़ देते हैं। अगर कोई किसी स्टेप में कैलकुलेशन आसान है तो उस स्टेप को छोड़कर वो नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ जाते हैं। बट आपको पता होना चाहिए कि Cbse board में जो भी एग्जाम्स कॉपी चेक होती है तो हर एक स्टेप्स के नंबर होती है। इसके लिए Cbse board ने एक उदाहरण देते हुए कहा है कि फॉर्मूला और यूनिट मिलाकर स्टूडेंट्स को एक मार्क्स मिलते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स क्या करते हैं, चालीस फीसदी स्टूडेंट्स ऐसे पाए गए ये जो यूनिट ऑफ फॉर्मूला ये दोनों को लिखते ही नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चंस को करते हैं, जिससे उनके एक मार्क्स तो यहीं पे कट जाते हैं। तो इस तरीके से शॉर्टकट जो एग्जाम्स में यूज करते हैं, इस शॉर्टकट के वजह से उनको पूरा क्वेश्चंस के आंसर आते हुए भी उनको पूरे मार्क्स नहीं मिल पाते। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो बातें निकल के सामने आई उस रिपोर्ट के मुताबिक Cbse board ने 2020 में जो भी स्टूडेंट्स क्लास 10th एंड 12th के जो बोर्ड एग्जाम्स देंगे उनको भी एक टिप्स दिए हैं कि आप अगर 2020 के बोर्ड एग्जाम्स में पूरे में से पूरे मार्क्स अगर गेन करना चाहते हैं तो आपको कुछ बातों को फॉलो करना होगा। इन बातों को अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपको जो क्वेश्चंस में आपको जितने मार्क्स मिलने चाहिए वो आपको पूरे जरूर मिलेंगे। देखिए, आपको जो भी पहला निर्देश में ये कहा जा रहा है जितने शब्दों में उत्तर पूछा जाए उतने में ही आपको उत्तर देना है। देखिए, यहाँ पे एक और गलती है जो आपको गलती नहीं करनी है। ये गलती ये है कि एक मार्क्स के क्वेश्चंस में कई स्टूडेंट्स को देखा गया है कि वो पूरी लॉन्ग टर्म में आंसर देना शुरू कर देते हैं, बट ये आपको गलती नहीं करना। वहीं अगर आपके फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस में वो शॉर्टकट यूज करते हैं तो इस तरीके से ये जो गलती आप देख रहे हैं, यहाँ पर आप ज्यादा लिख रहे हैं, यहाँ कम लिख रहे हैं, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। इन गलतियों की वजह से ही आपके मार्क्स कटते हैं। वहीं अब दूसरों में बातों में ये कहा गया है कि स्टूडेंट्स हर एक स्टेप का ख्याल रखें, इसके लिए बोर्ड ने मार्क्स पैटर्न की जानकारी दी है। इस पे मैंने एक वीडियो भी बताया कि आप किस तरीके से स्टेप बाय वीडियो लिखें, किस तरीके से आपको स्टेप बाय आंसर देना। अगर आप वीडियो आपने नहीं देखा तो वीडियोस को भी आप अच्छी तरीके से एक बार देख लीजिएगा।
और लास्ट अपडेट में ये कहा गया कि हर प्रश्न के ऊपर जो निर्देश दिए रहते हैं उन निर्देश को आप पढ़कर ही उत्तर लिखें। तो इस तरीके से अपडेट्स हैं जो आपके लिए बेहद जरूरी थी। आप अगर आप इन बातों को फॉलो करते हैं 2020 के बोर्ड एग्जाम्स में तो डेफिनेटली आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो फिलहाल की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि इस तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपके लिए लगातार लाते रहते हैं। जय हिंद।